हम विलुप्तीकरण विधि एलिमिनेशन मेथड से समीकरण को हल करना सीखेंगे। समीकरण को हल करने के लिए कुछ स्टेप जानना हमें ज़रूरी है। सबसे पहले हम क्या करेंगे? सबसे पहले समीकरण के चर, समीकरण का जो भी चर है, कोई एक चर क्या होना चाहिए? बराबर होना चाहिए। कोई एक चर का जो भी कोफिशिएंट है, जो भी हमारा कांस्टेंट नंबर है, वो क्या होना चाहिए? बराबर होना चाहिए। बराबर करने के लिए हमें किसी एक अज्ञात अननोन नंबर से हम समीकरण को गुना करेंगे। कोई भी समीकरण को हम गुना कर सकते हैं उसमें। तो हमें क्या दोनों को भी गुना करना पड़ सकता है, या फिर किसी एक समीकरण को गुना करने से दोनों समीकरण का जो कांस्टेंट नंबर क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। तो हम सवाल के माध्यम से हम सीखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो हम क्या करेंगे, three x plus four y equal to ten, समीकरण एक नाम दे देते हैं। ये हमारा two x minus two y equal to two, ये समीकरण दो हो गया। तो हम क्या करेंगे, इनका हम कोफिशिएंट को क्या करेंगे, इक्वल करेंगे। किसी एक समीकरण को किसी अननोन नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे, अज्ञात संख्या से हम गुना करके कोफिशिएंट को क्या करेंगे, इक्वल करेंगे, यानी कांस्टेंट जो भी नंबर है उनको हम बराबर करेंगे। अगर हम इसमें इस समीकरण को अगर हम दो से गुना करते हैं तो यहाँ पर चार हो जाएगा, यहाँ पर चार हो जाएगा और यहाँ पर भी चार है, तो ये दोनों इक्वल हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, two x plus two y equal to two, ये पूरे समीकरण को क्या करें, दो से गुना कर दिए। समीकरण दो को दो से गुना करने पर तो क्या हो जाएगा, four x minus four y equal to four, ये हमारा समीकरण आ गया। तो हम क्या करेंगे, उसके बाद अगला स्टेप है हमारा कि जो भी हमारा समीकरण आया है उसको हम दूसरे समीकरण, यानी जो भी हमारा पहला समीकरण है उससे हम क्या करेंगे, अगर समीकरण का जो चिन्ह है वो अपोजिट रहेगा तो हम उसको, अगर सिमिलर होगा, समान चिन्ह होगा तो हम क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। तो हमारा क्या है, इसमें प्लस है या माइनस है, इसमें प्लस है, तो क्या करें, अपोजिट चिन्ह है तो हम क्या करेंगे, जोड़ देंगे। तो three x Three x plus four y equal to ten. तो क्या करेंगे, समीकरण समीकरण एक और समीकरण तीन को जोड़ने पर जोड़ने पर तो क्या हो जाएगा, इसको हम क्या करेंगे, जोड़ देंगे। तो दस चार चौदह, यहाँ पर यहाँ पर माइनस फोर है प्लस फोर है, तो ये दोनों कट गया। तो अब क्या हो गया, सेवन एक्स। तो एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, एक्स इक्वल टू हमारा हो गया चौदह बटा सात। तो अब क्या हो गया, एक्स इक्वल टू दो हो गया। अब जब एक्स इक्वल टू क्या हो गया, दो हो गया, हम इसको क्या करेंगे, किसी एक समीकरण में इसको रख देंगे इसके मान को। तो हम समीकरण किसमें रख देंगे, समीकरण रखने पर x इक्वल टू दो को समीकरण समीकरण एक में रखने पर, एक में रखने पर तो हमारा क्या हो जाएगा, three into two plus four y equal to ten, ये हो गया। तो अब तीन दूना क्या हो गया, छः हो गया, four y equal to ten. तो अब क्या हो गया, सॉरी यहाँ पर प्लस का चिन्ह है, तो अब ये सिक्स को हम इधर लाएंगे तो क्या हो जाएगा, साइड चेंज कराएंगे तो क्या हो जाएगा, four y equal to four हो गया। सिक्स में से टेन में से सिक्स जाएगा तो फोर बच गया, तो वाई इक्वल टू क्या हो गया, फोर हो गया। वाई इक्वल टू क्या हो गया, फोर अपॉन फोर, सॉरी, तो वाई इक्वल टू क्या हो गया, वन बच गया। तो वाई इक्वल टू क्या हो गया, वन हो गया। तो हमारा आंसर क्या हो गया, एक्स इक्वल टू टू और वाई इक्वल टू वन हो गया। तो ये हमारा एलिमिनेशन मेथड से हमारा हल निकला।
एक और समीकरण हल करके देखेंगे। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, समीकरण का नंबर दे देते हैं। एक समीकरण हो गया, एक दूसरा समीकरण हो गया। तो अब क्या करेंगे समीकरण को सबसे पहले five x plus three y equal to ten. अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले समीकरण को हम कोफिशिएंट बराबर करेंगे। कोफिशिएंट बराबर करने के लिए हमें किसी एक समीकरण को हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो हम देख रहे हैं यहाँ पर फाइव है, थ्री है, टेन है, फोर सिक्स थ्री है। तो अगर हम इसमें टू का मल्टीप्लाई कर दें तो सिक्स सिक्स इक्वल हो जाएगा, सिक्स सिक्स इक्वल हो जाएगा। तो अब हमें क्या करेंगे, इस समीकरण को समीकरण, तो यहाँ पर क्या समीकरण, समीकरण एक को दो से गुना करने पर, अब हम इसको दो से गुना कर दिए पूरे समीकरण को, तो हमारा हो गया दस x plus six y equal to बीस। अब यह समीकरण तीसरा निकल गया। अब हम समीकरण को क्या करेंगे, जोड़ देंगे। तो समीकरण, समीकरण, समीकरण अब जोड़ना नहीं होगा, यहाँ पर, यहाँ पर घटा करना होगा, क्योंकि दोनों का समान जो चिन्ह है, दोनों का समान चिन्ह है, इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, घटाना पड़ेगा। तो हम क्या करते हैं, समीकरण तीन से समीकरण, समीकरण दो को घटाने पर, घटा इसलिए, इसलिए रहे हैं क्योंकि दोनों का जो साइन है प्लस है, अपोजिट साइन रहने से क्या करना करते हैं, जोड़ते हैं। यहाँ पर सिमिलर साइन है तो हम क्या करेंगे, घटाएंगे। तो दस x plus six y equal to twenty. तो अब यहाँ पर क्या है, four x plus six y equal to three. अब क्या घटा, समीकरण में घटाने से चिन्ह बदल जाता है, यहाँ पर माइनस हो जाएगा, यहाँ पर माइनस हो जाएगा, यहाँ पर माइनस हो जाएगा। तब यहाँ पर क्या हो गया, ये जो ना माइनस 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 प्लस कट गया, यहाँ पर हो गया कितना सत्रह, यहाँ पर कितना हो गया सिक्स एक्स हो गया।
अब क्या x equal to क्या हो जाएगा, seventeen upon six, x equal to सत्रह बटा छः हो गया। तो एक्स एक्स का मान को हम क्या करेंगे, समीकरण समीकरण किसमें रख के देखेंगे, समीकरण दो पर रख के देखेंगे। समीकरण दो रखें चाहे तीन रखें। तो हम क्या करेंगे, इसको x equal to सत्रह बटा छः को समीकरण समीकरण एक में कर देखने पर, तो हम क्या करेंगे आगे, समीकरण एक क्या था, पाँच, अब x के जगह इसको रख देंगे सत्रह बटा छः प्लस तीन वाई इक्वल टू टेन, सत्रह पच्चीस पचासी बटे छः, पचासी बटे छः plus three y equal to ten हो गया। अब इसको हम सॉल्व कर, अब क्या होगा, थ्री वाई इक्वल टू दस माइनस पचासी बटे छः, तो क्या करेंगे, थ्री वाई इक्वल टू दस छः साठ हो गया माइनस पचासी बटे छः, थ्री वाई इक्वल टू घटा देंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस माइनस पच्चीस बटा सॉरी माइनस पच्चीस हो गया, तो y equal to क्या हो गया, माइनस पच्चीस बटा तीन, और एक्स कितना निकला था, एक्स निकला था सत्रह बटा सत्रह बटा छः निकला था। ये हमारा सॉल्यूशन हो गया, यही आंसर हो गया।